छे महत्व पुरुन बाते जो हर सनातन युवक को पता होना चाहिए, हर हिंदू को पता होना चाहिए, सरोप्रथम मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या भगवान शी कृष्ण भगवान शीर्राम हाउस अफ लौड के इंग्लेंड के सदसे रहे थे? नहीं ना, तो ये क्या लगा रखा है? लौड अफ रामा, लौड अफ कृष्णा, सीधे-सीधे कहिए ना, भगवान शी कृष्ण, भगवान शीर्राम, ये सीधे-सीधे बताईए कि हम अपने हिंदू देविताओं का भगवान के के अर्थ करते हैं, जिसका वर्नन, इंग्र बलकि वो शांती के साथ किसी कबर के अंदर पड़ा रहे और वहीं पर दफन हो जाए, लेकिन हमारे सनातन धरम के अनुसार, किसी मृत्यू के पश्चात, उसका पूनर जनम होता है, उसे ओम शांती कहके मोक्ष प्राप्ति हो, ऐसी कलपना की जाती है, संकलपना ली जाती ह सिदे सिदे आपको कहूं, तो किसी रुक्ष के कटने के बाद जैसे उसका पूनर जनम होता है, ठीक किसी मृत्यू के पश्चात, किसी व्यक्ति का पूनर जनम होता है, ये हिंदू धरम हमें सिखाता है, तीसरी महत्वपुरुना बात ये है कि महाभारत और रामायन को पहले लिखे युवा है, महाभारत और रामायन को माइथोलोजी कहके वरनित करते हैं, और जिनको ये शब्द का अर्थ नहीं पता, उनके लिए बता दू, माइथोलोजी शब्द बनाया मित से, मित शब्द का अर्थ होता है, जूटा या फरेब, और ये जो मित शब्द है हमारे संसित शब्द मित्या से ही आया हुआ है, तो मित्या करत होता है, जूटा, तो रामायन और महाभारत को जूटा कहने वालो, अपने आप पर शरम करो, और सनातन होने पर गर्व करो, इन्हें माइथोलोजी कहकर हमारे भगवान शी कृष्ण और भगवान शी राम का अ क्योंकि यह प्रातना गर नहीं, बलकि हमारे भगवान का विश्राम गरह एवं देवाले है, हमारे मंदिर के अंदर केवल प्रातना नहीं होती, बलकि वो हमारे भगवान का ही घर है, तो यह सारी चीज़े आपको पहले समझनी चाहिए, आगे चलते हैं, और अंतीम बात हम आप लोग को समझना चाहिए कि हिंदू धरम के अनुसार अगनी को बुझाना सबसे जादा अपशकून माना गया है अपने बच्चों को सिखाईए कि तमसो मा जोतिर गम है इसकार्थ यह होता है कि अगनी देवता को प्रजोलित करके हम अपने बच्चों के उज्वल भवश्य की कामना अपने इष्ट देव से करते हैं लेकिन अंग्रेजों के जो चोचले हैं उसको मनाते मनाते हम लोग भूल चुके हैं कि आखिरकार हमारी धरम क्या है हमारा सभ्धता क्या है हमारी संस्कृती क्या है लेकिन जब तक आप जैसे और हम जैसे युवा जीवित है तब तक अपने सनातनियों को जागरित करने का प्रयास पुरुन तहा करते रहेंगे इस वीडियो से अगर आपको कुछ सीख मिली है तो आगे तक जरूर पहुँचाए और हर उस युवा सनातनियों को बताए कि आखिरकार ये च्छ महतो पुरुन बाते जो आपको मैंने बताई है वो कितना जादा माहिने रखती है हमारे सनातन धर्म के अंदर तब तक के लि